हेलो फ्रेंड्स और वेलकम तो मैं चैनल दीपस की चन आज मैं बहुत हेल्दी और टीस्टी मौंग दाल पराठा की रैस्पी लाई हूँ यहाँ पे मैंने हरी मौंग की दाल ली है उसको मैंने रात को भिगो दिया था और सुभे मैंने इसमें सीठी लगा ली है सीठी लगा के इसे उबाल लिया है अब यहाँ पे मैंने एक पेड़ा लगा लिया है उसे बेल लिया है आटे का और मौंग की दाल मैंने ली है एक चुटकी मैंने यहां लिया है सेंधा नमक एक चुटकी मैंने लिया है लाल मिर्च एक चुटकी मैंने लिया है यहां पे आजवाइन आजवाइन जरूर डालें पेट के लिए बहुत अच्छी होती है और साथ ही यहां पे मैंने लिया है सूखा आटा सूखा आटा इसलिए मैंने डाला है क्योंकि यहाँ पे जो डाल है वो थोड़ी सी गीली रह सकती है तो इसलिए मैंने यहाँ पे सूखा आटा डाला है वैसे तो मैंने डाल का इसमें से पानी निकाल दिया है अब आप देखिए यहां पे मैंने पेड़े को अच्छे से सील कर लिया है थोड़ा सा यह जो है दाल की वज़े से चिपक रहा है तो ध्यान रखना है इसका अब मैंने यहां पे इसे बेल लिया है दोनों तरफ से देशी ही लगा के इसे सीख लिया है तो खाईए इंजॉई करिये और मुझे सब्सक्राइब करिये थैंक यू